एक इमोशनल सपोर्ट भी बहुत बड़ा पॉइंट होता है जो मैंने बहुत एक्सपीरियंस करा है, क्योंकि मेरे पास मैक्सिमम लोग जो आए हैं चीटिंग में वो यही लोग आए हैं कि उन्हें इमोशनल सपोर्ट नहीं मिलता। एंड मैंने इस चीज़ की अवेयरनेस के लिए वीडियोज़ भी बहुत बनाई हैं कि आप अपने पार्टनर के साथ में इमोशनल उनको सपोर्ट करो, क्योंकि कई बार हमारी वजह से भी लोग हमें चीट करते हैं।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore और आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच में बेहद यंग और डायनामिक पर्सनालिटी मौजूद हैं। ये एक रिलेशनशिप एक्सपर्ट हैं, अस्सी हज़ार से ज़्यादा लोगों को गाइड कर चुके हैं। ये एक ऑथर भी हैं, तीन तीन नेशनल बेस्ट सेलर इन्होंने लिखी है। इनकी एक किताब एट्टी थाउजेंड से ज़्यादा कॉपीज़ इन्होंने सोल्ड की है और पोएट हैं, काफ़ी समय से आप इन्हें सुनते होंगे, जानते होंगे और आज हमारे बीच मौजूद हैं हमारे शो पे। So please welcome Anubhav Agarwal. Thank you so much Anubhav for coming on the show. It really means a lot. आप जैसा यंग जनरेशन जब ऐसी चीज़ों में इंटरेस्ट लेता है तो it really feels good.
Thank you so much for inviting. बहुत अच्छा लगा। मैं मैं जब से मैंने आपको बताया, जब से मैंने सोचा, जब से मुझे पता चला कि मुझे आपसे मिलना है, एक podcast शूट करना है, साथ में बैठना है, आई वॉज़ वेरी एक्साइटेड उसी मोमेंट से। सो, मतलब मैं इसमें ज़्यादा खुश हूँ, मैं ऐसा समझता हूँ। I am very like fortunate कि मुझे मेरी आपसे आज मुलाकात हुई। काफ़ी टाइम से मैं आपको फॉलो कर रहा हूँ, काफ़ी टाइम से मैं आपको देख रहा हूँ। So I am very excited for this.
Thank you. और uh, ये भी हम जानते हैं कि कल तबीयत भी ख़राब थी, स्टिल दिल्ली से फ़्लाइट पकड़ के आए। This shows the devotion and commitment जो रहता है एक इंसान में। It's really good. So how it started? Just twenty seven twenty eight के आप हैं, अब कम उम्र में शुरुआत की। मुझे अभी भी याद है कि इनिशियल डेज़ में आप वीडियोस वीडियोस नहीं बनाते थे, सिर्फ आवाज़ के ज़रिए लोगों तक पहुंचाते थे और मेरे फ्रेंड सर्कल में कई लोग थे जो मुझे फॉरवर्ड किया करते थे। सो, कैसे ये जर्नी शुरू हुई? व्हाट इंस्पायर्ड यू? कब पोइट्री लिखना शुरू किया? कहाँ से ये शुरुआत हुई है?
सो जो इसकी बेसिक शुरुआत जो हुई थी वो 2016 से हुई थी। So at that time I was going through breakup. तो वही है, जब इंसान का दिल टूटता है तो वो <laughs> या तो कुछ लिखना शुरू कर देता है या किसी और फील्ड में जाता है जो स्पेशली उसको एक आर्टिस्ट बनाती है। सो, लिखने का शौक़ मुझे पहले से था, कुछ ना कुछ मैं लिखता रहता था, लेकिन जो मैंने सोशल मीडिया पे लिखना शुरू किया था वो 2016 से किया था।
ओके।
पहले कोट्स के फॉर्म में लिखता था, कैप्शन में लिखता था, कैप्शन के फॉर्म में लिखता था, लेकिन धीरे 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 करके मैंने लाइक 2019 तक अपना कोट्स वगैरह ये सब चीज़ें लिखी, स्टोरी टेलिंग करी कोट्स कैप्शंस में ही। एंड देन आफ्टर 2019 मैंने उसको वीडियो फॉर्मेट में, वीडियो एज इन उसको प्रॉपर वीडियो नहीं कहेंगे, एक ऑडियो वाला वर्जन लेकर आया जिसमें मैंने अपनी आवाज़ को लाइक इम्पोर्टेंस दी, अपनी आवाज़ से अपने वर्ड्स को लाइक शुरू किया, उस कंटेंट को शुरू किया। और मैं जहाँ तक जानता हूँ उस वक्त तक ऐसा कोई था नहीं अपने इंडिया में जो अपना ओनली वॉइस ओवर कंटेंट पे फोकस कर रहा हो, स्पेशली इन पोइट्री वाली फील्ड। सो उस चीज़ से लोगों ने काफ़ी प्यार दिया, बहुत ज़्यादा प्यार मिला, बहुत वायरल हुआ वो कंटेंट उस टाइम पे। वो रील वगैरह कोई उस समय था भी नहीं, ना टिकटॉक वगैरह कुछ था, अपना इंस्टाग्राम पे वीडियोस का और यूट्यूब पे वीडियोस का वो टाइम था। एंड वहाँ से वो शुरुआत हुई एंड शुरुआत होते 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 यहाँ तक पहुँचा।
लवली। ये मैंने कहानी बहुत बार सुनी है मेरे आ, कि ब्रेकअप के बाद जो बंदे का ऑथर और पोइट बाहर निकल जाता है।
<laughs>
तो मेरे एक जानकार रहे हैं सुदीप नागरकर करके, जो कि अच्छे नॉवल ऑथर हैं, काफ़ी फेमस हैं और नॉवेल्स लिखते हैं।
ऑथर भी हैं।
उनकी भी कहानी कुछ ऐसी थी कि ब्रेकअप से गुजर रहे थे तो डायरी वगैरह लिखते थे, तो एक दोस्त ने कहा कि इसे पब्लिश कर दे, पब्लिश करी, बहुत सारे पब्लिशर ने रिजेक्ट किया, लेकिन फिर सेल्फ पब्लिश करी शायद, और फिर वो हिट हो गई, और उसके बाद तो अब हर साल एक ना एक बेस्ट सेलर देते रहते हैं। तो ऐसा क्या थॉट प्रोसेस रहता है उस उस ब्रेकअप के दौरान? What you were feeling, what prompted you to write it down, उसको लिखने में कैसे आपने चैनलाइज किया?
देखिए, कहते हैं ना कि जब भी कोई चीज़ बहुत ज़्यादा मन में चल रही होती है, आपको वो इमोशंस अपने किसी ना किसी तरीके से बाहर निकालने चाहिए, वेंट आउट करना चाहिए। तो जिस इंसान के अंदर जो स्किल होता है, अब एक इंसान है उसको सिंगिंग का शौक़ है, उसको लगता है कि वो गाना अच्छा गा सकता है। जब एक इंसान को जब एक इंसान का ब्रेकअप होता है तो वो इमोशनल पेन तो होता है, साथ ही साथ एक फ़िज़िकल पेन भी होता ही है। तो उस फिजिक फ़िज़िकल पेन को ओवरकम करने के लिए आ, जो इंसान होता है वो उस चीज़ को अपना किसी तरीके से वेंट आउट करने की कोशिश करता है। तो जो उसके अंदर एक आर्ट होती है, जो उसके अंदर एक कला होती है, वो उस कला के थ्रू बाहर निकालने की कोशिश करता है। अब एक राइटर एक इंसान बनता है तो जब जब इमोशंस बहुत ज़्यादा भरे हुए होते हैं, जाहिर सी बात है जब एक इंसान का ब्रेकअप होता है तो वो बहुत ज़्यादा इमोशनल टर्मोइल से गुजर रहा होता है, बहुत ज़्यादा उसके अंदर हलचल हो रही होती है, तो वो उस चीज़ को बाहर निकालना चाहता है। अब हर इंसान के पास हर समय कोई नहीं होता जिससे वो अपनी बातें शेयर कर सके। तो अब एक इंसान का साथी क्या हुआ? वो खुद हुआ। आप अपने आप को ही अपना फ्रेंड बनाकर अपने पेन को, अपने अपने उस किताब को, अपना अपने उस आ, मतलब उस पेपर पेन को ही अपना फ्रेंड बनाकर लिखना शुरू कर देते हैं। जो भी आपके मन में होता है उस समय आपको जो भी एक आ, मतलब जो भी इमेजिनेशन चल रही होती है, या तो आप अपनी ही कहानी लिख रहे होते हो, या आप अपने इमोशंस लिख रहे होते हो, या आप कुछ बना रहे होते हो जो इमोशनल चीज़ें होती हैं। तो ब्रेकअप के बाद इसीलिए लोग कुछ ना कुछ लिखना, कुछ ना कुछ करना शुरू कर देते हैं।
मतलब कि एक तरीके की सेल्फ काउंसलिंग ही चल रही होती है। कई बार जो अंदर अपने आप को जो हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं उसी चीज़ को पेपर पे ढालने लगते हैं। तो ये पोइट्री पहले से भी थी या पहले भी लिखते थे या फिर उसके बाद ही ज़्यादा ट्रिगर हुआ? क्योंकि इसमें क्रिएटिव पार्ट भी है, यानी कि हर इंसान तो ब्रेकअप के बाद पोइट्री नहीं लिखता, कई तो बोतल भी खोल करके उस उस तरफ भी जाते हैं।
<laughs> सही बात है।
तो तो एक एक बेसिक पोटेंशियल भी तो चाहिए, तो वो सीड पहले से था?
मेरा ऐसा कभी कोई इरादा नहीं था कि मैं किसी और गलत डायरेक्शन में जाऊँ। सो, मैंने वो डायरेक्शन नहीं चूज़ करे, मैंने राइटिंग ही चूज़ किया। एंड रही बात पोइट्री की, तो मेरी पोइट्री पता है ऐसा नहीं है कि जैसे शायरियाँ हों, मेर मैंने कभी भी उस तरीके का कंटेंट नहीं नहीं बनाया या सोचा भी। वो बहुत once in a blue moon मैंने कभी किया होगा। मेरा जो कंटेंट बेसिकली रहा है ना, वो शुरू से एक टॉपिक रहा है और उस टॉपिक पे जो भी आपके एक एक इंसान जो फील कर सकता है, जैसे सपोज़ मुझे बहुत हर्ट हुआ आज, तो आ, मैंने एक स्टोरी इमेजिन करी कि मुझे किस चीज़ पर हर्ट हुआ और मैंने वो लिखना शुरू किया। अब जैसा आपके साथ फील हो रहा है, जैसा आपके साथ हो रहा है, लाइफ में और लोगों के साथ भी बहुत कुछ होता है, उसी से रिलेटेड बहुत कुछ होता है, तो लोग उससे रिलेट करना शुरू कर देते हैं। वो एकदम से उनको क्लिक करता है कि ये तो मेरे साथ भी हो रहा है, ये तो मेरे लिए मेरे साथ बहुत रिलेटेबल है, ये तो आज मेरे साथ हुआ, ये मैं अब तक फील कर रहा था, ये किसी और के साथ भी होता है। तो पोएट्री का मेरा हमेशा से कॉन्सेप्ट जो था वो हमेशा यही था कि राइट समथिंग रिलेटेबल, जिससे लोग रिलेट कर पाएँ, जिसको लोग जिससे लोगों को एक हिम्मत मिले कि हाँ मेरे जैसे और भी लोग हैं जो इस चीज़ से गो थ्रू हो रहे हैं। और जब लोग उस उसी वीडियो में जब कमेंट्स पढ़ते हैं तो उन्हें ये चीज़ की उससे और भी हिम्मत मिलती है, उन्हें लगता है कि हाँ there are so many people who are going through the same thing.
Right, so true. वो कहते हुए ना कि many times poetry is not about the rhythm in your words, it's about the flow of thoughts.
Flow of thoughts, so मेरा वो फ्लो ऑफ थॉट्स ही रहा है शुरू से।
हाँ, तो वहाँ से पोइट्री तुम्हारी बनती गई।
हाँ। <laughs>
एक चीज़ मैंने देखी है कि स्पेशली जब आप किसी हार्ट ब्रेक से गुजरते हो तो बहुत से लोगों में एक इनसिक्योरिटी अंदर डेवलप हो जाती है। कई लोग खुद को ब्लेम करते हैं, कई लोग इनसिक्योर फील करते हैं कि क्या मेरे में कमी थी क्या कुछ, तो क्या ऐसा कुछ हुआ था? और या फिर आप जब आप अपने क्लाइंट्स को आज मदद करते हो तो क्या इस तरीके के इश्यूज आते हैं जहाँ पे इंसान अपनी सेल्फ एस्टीम पे ले लेता है, पर्सनल ले लेता है, डीपली इनसिक्योर हो जाता है, और कैसे आप उसको इनसिक्योरिटी से डील किए या फिर लोगों को कैसे मदद करते हो?
ये बहुत कॉमन चीज़ है। जब भी ब्रेकअप होता है, आप हर इंसान को लगता है कि उसने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, ठीक है। कोई इंसान ये नहीं सोचता, बहुत कम लोग होते हैं इनफैक्ट जिन्हें अपनी गलती बहुत जल्दी रियलाइज़ हो जाती है, वो लोग फिर भी सोचते हैं कि हाँ ये मेरी गलती थी और इसकी वजह से मेरा ब्रेकअप हो गया। लेकिन मैक्सिमम लोग अपना यही समझ के चलते हैं कि मैंने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, मेरी तरफ से कोई कमी नहीं थी। लेकिन जब ब्रेकअप होता है तो उनको ये चीज़, वो खुद ही इस चीज़ पर सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि आखिर ये ब्रेकअप हुआ क्यों, क्या मेरे अंदर कमी थी? क्योंकि एक इंसान जब चीट, स्पेशली आजकल मैंने आपको जैसे बताया भी था, अभी हम डिस्कस कर रहे थे कि चीटिंग वाली चीज़ आजकल बहुत हो रही है, आजकल लोग चीट बहुत कर रहे हैं। तो चीटिंग में लोगों के दिमाग में सीधे सीधे ये अपने सेल्फ डाउट पे ही चले जाते हैं। उनको ये लगता है कि दूसरा इंसान उनसे बेटर है।
किसी और बेटर इंसान को चूज़ किया, या यानी मुझमें कोई कमी है, तो वो कमी अपने आप ही एक इंसान को महसूस होनी शुरू हो जाती है कि हाँ मुझमें एक कमी है। तो मैं देखिए इसमें दो तरीके होते हैं, या तो आप एक इंसान को सीधे ये समझाना शुरू कर देते हो कि तुम्हारे अंदर कोई कमी नहीं है, लेकिन मेरा तरीका यह है कि मैं पहले सामने वाले को समझता हूँ कि वो इंसान है क्या। मुझे अगर उसमें कोई कमी दिखती है, मगर मुझे ऐसा लगता है कि हाँ ये कुछ एरिया ऑफ मतलब इम्प्रूवमेंट्स हैं उसके अंदर, तो वो वहाँ पे पर्टिकुलर चीज़ों पे काम करके अपने आप को इम्प्रूव करके अपने फ्यूचर relationships को बेटर बना सकता है। लेकिन जब मुझे लगता है कि इस, इस इंसान में एज सच कोई इतनी बड़ी कमी नहीं है, तब मैं उस इंसान को यही चीज़ पे मोटिवेट करता हूँ कि सामने वाले की इंटेंशंस अच्छी नहीं थी, तभी उस इंसान ने आपको छोड़ा। अगर इंटेंशंस अच्छी होती तो वो जाहिर सी बात है कि कभी ऐसे सोचता भी नहीं चीटिंग करने के बारे में। ये चीज़ मेरे मेरा जो काम करने का और जो कंसल्ट करने का जो प्रोसेस होता है मेरा, इसी तरीके से मैं चलता हूँ।
ओके, सो अभी तक आई थिंक 52,000 से ज़्यादा लोगों को आपने कंसल्ट किया है, तो आई वांटेड टू नो कि क्या पैटर्न आपने देखा कि uh, चाहे मैरिड कपल भी आते होंगे आपके पास में और बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड्स भी आते होंगे, राइट, दोनों ही प्रकार के लोग आते होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, सिंगल्स भी आते हैं।
तो ये जो ब्रेकअप का अगर ले लें कि ब्रेकअप होता है या डाइवोर्स होता है, सेपरेशन होता है, तो सबसे ज़्यादा कारण क्या आपको निकल कर के आते हैं? मेजर अगर चार पांच रीज़न कुछ रिपीट होते हुए आते होंगे तो क्या है सबसे बड़े रीजंस जो आपने देखे कि लोग लेकर आते हैं?
सबसे पहला रीज़न जो मुझे जो मैंने मैक्सिमम देखा है, एक तो चीटिंग आता है, पार्टनर ने चीट किया, या तो बहुत से लोग खुद भी चीट कर रहे होते हैं और वो खुद आके बताते हैं कि हम चीट कर रहे हैं अपने पार्टनर के ऊपर।
कि पार्टनर ने चीट किया है, जो खुद चीट कर रहा है वो क्या अपनी गिल्ट को हैंडल करने के लिए आते हैं?
वो गिल्ट को हैंडल और उस सिचुएशन से कैसे बाहर निकले उस चीज़ को हैंडल करने के लिए आता है, उस चीज़ का सॉल्यूशन मांगने के लिए आता है कि अगर मैं अपने पार्टनर, जैसे एक जैसे एक इंसान है जिसके साथ वो रिलेशनशिप में है, दूसरा इंसान जिस जो उसका स्पाउस है, हस्बैंड या वाइफ है, तो उसको ये सॉल्यूशन चाहिए कि मैं कैसे डील करूँ अपनी अपने इमोशन से, क्योंकि मैं एक को भी नहीं, मैं दोनों में से किसी को नहीं छोड़ छोड़ पा रहा हूँ, छोड़ने का ऑप्शन नहीं है।
अच्छा जी, छोड़ने का ऑप्शन है नहीं, मैं भी सम, समाज का प्रेशर है, मैं भी अपनी एक इमेज है जो उसे बचानी है।
हाँ,
अब उसकी जो कॉन्शियंस है वो कॉन्शियंस भी उसे गिल्ट दे रही है कि मैं अब ना तो वो पूरी तरीके से एक के साथ हो पा रहा है, ना घरवाली के साथ ना बाहर वाली के साथ, ठीक है, या फिर ना घर वाले के साथ ना बाहर वाले के साथ। तो ऐसे में व्हाट एडवाइस यू गिव, वो क्या क्या तुम कहते हो उन्हें उस गिल्ट को मैनेज करने के लिए? क्या कोई छोड़ने के लिए कहते हो कि दूसरे पार्टनर को छोड़ दे या ऐसा कुछ?
सबसे पहले मैं उनके रिलेशनशिप, जो मेरे लिए जो प्रायोरिटी वाला रिलेशनशिप है वो एक हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप है। अब सबसे पहले हस्बैंड वाइफ के बीच में क्या चल रहा है, आखिर ऐसी कौन सी वजह थी जिसकी वजह से उसको घर से बाहर किसी इंसान को ढूंढने की ज़रूरत पड़ी या किसी और से किसी तरीके के रिलेशंस बनाने की ज़रूरत पड़ी, आखिर ऐसी कौन सी वजह है?
यस, कोई तो नीड ऐसी होगी ना जो पूरी नहीं हो रही,
कोई तो हाँ, या तो इमोशनल नीड होगी या फिजिकल नीड होगी, या हो सकता है उस इंसान को हो कि वो एक इंसान पर नहीं रुक पा रहा है, उस उसकी फितरत ही ऐसी है, उसकी इंटेंशन ही ऐसी है कि वो जंप कर रहा है।
राइट, फितरत ही है।
तो अच्छा, लोग जब इस तरीके के सेशंस में होते हैं तो they try to be transparent, वो कभी भी अपने आप को ऐसा गुड बुक्स में रहने के लिए नहीं दिखाते, तो वो बिल्कुल ओपन होके सब कुछ बताते हैं कि हाँ ये चीज़ है, ऐसा है वैसा है।
वहाँ वो ओपन है।
अगर एक इंसान चीट करने के इरादे से है तो मैं उसको यही चीज़ समझाता हूँ कि अपना रिलेशनशिप जो आपकी प्रायोरिटी होनी चाहिए वो आपका हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप है। मैं उनको यही सलाह देता हूँ कि आप अपनी फीलिंग्स से ओवरकम करो जो आपने किसी और इंसान के लिए रखी है, और अपने हस्बैंड और अपने वाइफ जो भी उनका स्पाउस है उनके साथ में अपने रिलेशन स्ट्रांग करने की कोशिश करो। उस पर भी मैं उन्हें कुछ टिप्स देता हूँ कि अपना रिलेशनशिप कैसे स्ट्रांग बना सकते।
तो ये चीटिंग का ज़्यादातर क्या कोज निकल के आता है? Is it sexual relationship, physical intimacy सबसे ज़्यादा निकल करके आती है या और कोई कारण होता है?
इनके अलावा भी एक कारण आता है निकल के, lack of emotional support.
Lack of emotional support, okay.
जब आपको अपने हस्बैंड या वाइफ से इमोशनल सपोर्ट नहीं मिलता तो आप बहुत परेशान, बहुत डिप्रेशन में चले जाते हो, और उस वक्त आपकी जस्ट एक इंसान से भी बात हो जाए तो आप पूरा डिपेंडेंट होने की कोशिश करते हो, और फिर वहाँ से वो एक स्पार्क होता है और उस स्पार्क से पूरी एक मतलब पूरे जंगल में आग लग जाती है, वो वाला सीन हो जाता है। मतलब it start like the relationship form होनी शुरू हो जाती है उसे बस एक छोटी सी कॉन्वर्जेशन से। सो इमोशनल सपोर्ट मैंने बहुत देखा है, लाइक जो मेरा जो पॉइंट था आफ्टर चीटिंग में इमोशनल सपोर्ट पर ही आता, क्योंकि चीटिंग में एक चीटिंग तो ये होती है कि आप सेक्सुअली लोगों के साथ में इन्वॉल्व हो रहे हो तो वो चीटिंग हो गई। एक होता है कि आप अपने पार्टनर के साथ इमोशनली खुश नहीं हो, अंडरस्टैंडिंग नहीं है, तो आप कहीं ना कहीं आप बाहर के लोगों में इन्वॉल्व होना शुरू हो जाते हो। एक इमोशनल सपोर्ट भी बहुत बड़ा पॉइंट होता है जो मैंने बहुत एक्सपीरियंस करा है, क्योंकि मेरे पास मैक्सिमम लोग जो आए हैं चीटिंग में वो यही लोग आए हैं कि उन्हें इमोशनल सपोर्ट नहीं मिलता। एंड मैंने इस चीज़ की अवेयरनेस के लिए वीडियोज़ भी बहुत बनाई हैं कि आप अपने पार्टनर के साथ में इमोशनल उनको सपोर्ट करो, क्योंकि कई बार हमारी वजह से भी लोग हमें चीट करते हैं। लोग ये चीज़ नहीं समझ पाते हैं। हमेशा एक चीट करने वालों को इस चीज़ के लिए ब्लेम किया जाता है कि तुम्हारी इंटेंशन गलत है, तुम इंसान गलत हो, तुम लॉयल नहीं हो। लेकिन वो इंसान आपसे कन्वे कर रहा है, आप आपको ये बात बताने की कोशिश कर रहा है कि उसको प्रॉब्लम क्या है, आप सुनने को तैयार नहीं हो, आप इमोशनल सपोर्ट नहीं दे रहे हो। आखिर में एक इंसान डिप्रेशन में चला जाएगा, और जब एक इंसान डिप्रेशन में चला जाता है तो उसके पास कुछ और ऑप्शन नहीं बचता। फिर वो कुछ जो उसे दिखता है, अगला, अगली चीज़ जो उसे दिखती है, फिर वो उसी चीज़ को ग्रैब करने की कोशिश करता है।
तो आई थिंक इवन अगर चीटिंग को थोड़ा और अपन डेप्थ में जाएं तो एक तो आपने बताया कि एक फिज़िकल इंटीमेसी एक आता है, दूसरा इमोशनल सपोर्ट सबसे ज़्यादा आता है। और कोई कारण आप देखते हो कि इंसान एक रिश्ते से बाहर कुछ खोजने जाता है तो और क्या निकल करके आता है जिसकी वजह से वो बाहर अपनी नीड्स को पूरा करने जाता है?
एक बहुत फ़नी चीज़ है बट है, ये भी एक चीज़ मैंने देखी है, लोग टाइम पास करने के लिए भी करते हैं। सपोज <laughs> जो आपका स्पाउस है वो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में है, you are working in Bangalore and your wife और your husband lives in Mumbai, ठीक है। अब बैंगलोर में आपका कुछ मन ही नहीं लग रहा है, सब क्या करोगे?
ये चीज़ भी स्टार्ट हो जाती है।
लोनलीनेस भी हो सकता है इसका रीज़न कि मे बी वो एक अकेलापन है।
लोनलीनेस
कई बार वो जो फिज़िकल प्रेजेंस की नीड होती है वो ना मिल पाने के कारण भी इंसान उस चीज़ को एक्सप्लोर कर देता है।
बिल्कुल करता है, कंपेनियनशिप चाहिए होती है एक इंसान को, और कुछ लोग जब दूर होते हैं तो वो उस चीज़ को कंट्रोल नहीं कर पाते। बहुत से लोगों के अंदर होता है कि वो अपनी लॉयल्टी को मेंटेन करते हैं, चाहे वो सात समुंदर पार भी क्यों ना हो, लेकिन जो लोग नहीं कर पाते उनका होता है कि उनको चाहिए, तो फिर वो नीड, चाहे वो इमोशनल हो चाहे वो फिजिकल नीड हो, इंसान बहकता ही है।
तो यानी कि इसमें एक सेल्फ कंट्रोल भी बहुत इंपॉर्टेंस रखता है, because deep down वो जो एनिमल इंस्टिंक्ट्स हैं वो एनिमल इंस्टिंक्ट्स हम सभी में होती हैं। जैसे जो फ्रायड है, उन्होंने जो फादर ऑफ psychology जिन्हें बोला जाता है, तो वो तीन चीज़ों की बात करते हैं कि हमारे अंदर ईड होती है, ईगो होता है, सुपर ईगो होता है। तो जो ईड है वो हमारा सबसे पुराना एनिमलिस्टिक नेचर है, जहाँ पे हमारी ये ग्रोथ डिज़ायर्स जो रहती हैं वो सारी डिज़ायर्स अंदर रहती हैं कि स्पेशली कंपेनियनशिप वाली या जो सेक्सुअल डिज़ायर्स हैं, इम्पल्सिव चीज़ें जो हैं वो हमारे अंदर रहती हैं। But super ego is like our prefrontal cortex, जो उन इम्पल्सेस को दबाने का काम करती है और रैशनली हमें आ, सोचने पे मजबूर करती है। तो सही वातावरण मिलने पे, सही एनवायरनमेंट और सही अपॉर्चुनिटीज़ मिलने पे शायद ये ख्याल सौ में से नब्बे लोगों को आ सकता है, हंड्रेड में से नाइन्टी को, ठीक है। ख्याल आना लाजमी है और वो नेचुरल इंस्टिंक्ट है ह्यूमन बीइंग की, लेकिन उस ख्याल पे एक्ट करना है कि नहीं करना है, वो हमारी कितना स्ट्रॉन्ग इम्पल्स कंट्रोल है हमारे अंदर, वो जो सेल्फ कंट्रोल है वो कितना ज़्यादा है, वो बेहद इंपॉर्टेंस रखता है। इसीलिए शायद बहुत अच्छा कहा तुमने कि इमोशनल सपोर्ट शायद इसीलिए हमें चाहिए होता है कि कई बार जब इमोशनल सपोर्ट्स हमें मिल रहे होते हैं तो वो इम्पल्स को कंट्रोल करना हमारे लिए ईजी हो जाता है, और जब वो नहीं होता तो वो इम्पल्स ग्रो कर जाती है, मेच्योर हो जाती है कि वो एक्शन में, बिहेवियर में, हैबिट्स में आ जाती है, और इंसान वीक है, वुलनरेबल है, तो उन इम्पल्सेस को कंट्रोल करना भी उसको बड़ा मुश्किल हो जाता है, राइट?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
सो क्या क्या चीज़ें तुम्हारे अकॉर्डिंग चीटिंग में आ जाती है? क्या एक इंसान दूसरे पार्टनर के साथ में जा कर के सिर्फ एक सेक्सुअल रिलेशनशिप में आए, क्या यही चीटिंग है? या फिर कई लोग ए, एक फ्लर्टेशन पे रहते हैं, डिजिटल फ्लर्टेशन चलती है, कई लोग देखा कि अलग अलग आजकल एप्लीकेशंस इतनी हो गई हैं, उन एप्लीकेशंस पे अकाउंट रखते हैं और बातचीत करते हैं, हालांकि कुछ आगे कुछ नहीं बढ़ा रहे हैं मगर उस लेवल पे रह रहे हैं। तो क्या चीटिंग के भी लेवल्स हैं और किस चीज़ को पूरी तरीके से चीटिंग कहा जा सकता है?
देखिए, मेरा मानना तो यह है कि चीटिंग किसी भी तरीके की हो, चीटिंग चीटिंग ही होती है। उसमें स्टेजेस लोगों के लिए होता है। बहुत से लोग मैंने इस चीज़ ऐसे भी देखे हैं जो सोचते हैं कि flirting is not cheating, but मेरा मानना यह है कि जब आप एक इंसान को किसी गलत नीयत से, एक ऐसी नीयत से जिसमें आप उसके एक रिलेशनशिप के लिए अप्रोच कर रहे हो या अनवांटेड फ्रेंडशिप्स बनाने की कोशिश कर रहे हो, जब आपको पता है आपका पार्टनर इस चीज़ के साथ कंफर्टेबल नहीं होगा, तो वहाँ पे वो एक चीटिंग का ही एक आ, मतलब एक शुरुआत चीटिंग की ही होती है। प्रॉपर चीटिंग तो वही होती है जब आप एक इंसान के साथ डबल डेट कर रहे हो, फिजिकल relationships बनाने की कोशिश कर रहे हो, इमोशनल सपोर्ट लाइक ग्रैब करने की कोशिश कर रहे हो, वो तो फिजिकल वो तो चीटिंग हुई। लेकिन किसी भी इंसान को किसी गलत नीयत से किसी को देखना, बात करना, वो भी चीटिंग में ही काउंट होता है, क्योंकि वहाँ पे आपके दिमाग में जो चल रहा है वो आपको पता है, आप गलत सोच रहे हो कुछ, एक नीयत आपकी जो है वो गलत है। अगर आप उस नीयत पे, जैसा कि आपने बताया कि आप वहाँ पे अगर अपने आप को कंट्रोल कर लेते हो ना, तो आप लॉयल हो जाते हो। वो थिन लाइन है, अगर आपने वो थिन लाइन क्रॉस कर ली तो आप लॉयल नहीं रहे, लेकिन अगर आपने उस थिन लाइन के अंदर ही रहे तो आप लॉयल हो, वो वाली चीज़ होती है।
लवली। एक रीज़न तो हमने एक्सप्लोर किया, काफ़ी डिटेल में एक्सप्लोर किया कि चीटिंग एक रीज़न रहता है किसी भी ब्रेकअप या डाइवोर्स का, ठीक है। और क्या कारण आपको निकल कर के आए हैं?
ब्रेकअप या डाइवोर्स के बहुत सारे रीजंस होते हैं। अब डिवोर्स वाला जो केसेस होते हैं उसमें कहानियाँ और बड़ी हो जाती हैं, केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं।
जैसे कि
जैसे कि जो पार्टनर है उसमें इतनी मेच्योरिटी नहीं है, वो हैंडल नहीं कर पा रहा, रिस्पॉन्सिबल नहीं है, वो इंसान अल्कोहलिक बहुत है, उसके अंदर बुरी आदतें हैं। कोई भी है, चाहे वो हस्बैंड है चाहे वो वाइफ है, किसी भी इंसान के अंदर बुरी आदतों की वजह से एक समय तक इंसान बर्दाश्त करता है, लेकिन एक समय के बाद उस बर्दाश्त को बिल्कुल खो देता है और उसके बाद वो इस तरीके के स्टेप्स लेने पे मजबूर हो जाता है। बहुत सारे ऐसे केसेस भी देखे हैं जहाँ पे मेरे पास एक केस आया था, बहुत साल पहले आया था, दो तीन साल हो गए उस केस को, शायद she was from Jaipur somewhere. तो uh, उनके केस में ऐसा था कि उनके uh, जो उन जो लड़के साइड ऑफ द फैमिली थी, उन्होंने उस लेडी को मतलब ऐसा बना दिया था कि दैट यू आर पागल, आप पागल हो, और उसको ज़बरदस्ती मेडिसिन देना शुरू कर दिया, बहुत ज़्यादा एडिक्ट बना दिया मेडिसिन का। बहुत ही बहुत ही ज़्यादा लाइक कॉम्प्लिकेटेड केस था वो। सो, वो इस हद तक था क्योंकि बेसिकली हुआ ये था कि उस केस में she cheated on her on her husband, ठीक है। तो और वो बचपन का ऐसे कुछ था कि वो दैट चाइल्डहुड लव वाली चीज़ कुछ आ गई थी उनके सामने, तो उसके बेस पे उन्होंने अपने हस्बैंड को चीट किया। एंड आगे चल के जब वो कहानी और आगे बढ़ी तो उसकी फैमिली उसमें इन्वॉल्व हुई एंड उसकी फैमिली ने उसको पागल बना दिया, ऐसे कुछ किया। एंड आज उसकी कंडीशन, उस वक्त जब वो आई थी मेरे पास तो उसकी कंडीशन ये थी कि ना मेरा हस्बैंड अब मेरे पास रहना चाहता और उस इंसान ने भी मेरे को छोड़ दिया। तो कॉम्प्लिकेशंस जब आ जाती हैं केसेस में या रिलेशन relationships में तो उसकी कोई सीमा नहीं होती है। लाइक किसी भी केस को, किसी भी चीज़ को लोग बना देते हैं इशू रिलेशनशिप में, चाहे वो चीटिंग के से रिलेटेड हो, चाहे वो आपस में बन नहीं रही हो, चाहे वो शक के बेस पे हो, पर्सनैलिटी ट्रेट्स में आ जाते हैं, कोई बुरी लत हो, बुरी आदत हो, इस तरीके की
पर्सनालिटी ट्रेट्स भी आ जाते हैं। कई बार ये जो टॉक्सिसिटी होती है कि अब्यूज़, स्पेशली कई बार फिजिकल अब्यूज़ जो है ये भी बहुत दिखता होगा।
हम्म या फिजिकल अब्यूज़, हाँ। ये भी बहुत आता है, बहुत आता है। फिजिकल अब्यूज़ कर देना लोगों को, like husband even wife husband को मार रही है, हस्बैंड वाइफ को मार रहा है, तो वो तो हम बहुत पहले से देखते आ रहे हैं। मेरे पास तो खुद आके वाइफ ने खुद, मतलब ऐसे ऐसी लेडीज़ ने खुद आके मुझे बताया कि मेरी ऐसे ऐसे लड़ाई हुई थी and I had to slap him and ऐसा ऐसा कुछ हो गया था। सो आजकल टॉक्सिसिटी की कोई लिमिट नहीं है। टॉक्सिसिटी पहले कुछ और कहा, कुछ और हुआ करती थी, आजकल हर एक चीज़ टॉक्सिसिटी टॉक्सिसिटी में ही कन्वर्ट हो जाती है एक टाइम के बाद।
सो, अगर सपोज एक सिनारियो है कि एक लेडी है जो एक रिलेशनशिप में है जिसमें बहुत सारा डोमेस्टिक वायलेंस भी है, इमोशनल अब्यूज़ है और anger, drama, lots of toxicity. She has a kid as well, उसका बच्चा भी है, ठीक है। अब वो इंडिपेंडेंट भी नहीं है, निर्भर भी है। अब वो एक डिलेमा में चल रही है कि इस रिश्ते में रहूं या इस रिश्ते से बाहर निकलूं, दोनों से समझ में नहीं आ रहा। एक तरफ वो बच्चों का सोचती है तो रिश्ते में रहना पड़ता है, दूसरी तरफ उसको मारपीट और ये सब होती है तो उसको निकलना भी है, लेकिन वो इंडिपेंडेंट भी नहीं है। सो, ऐसे बहुत सारे केसेस मैंने देखे हैं जब लोग आते हैं। What is your take on this कि आप अगर ऐसा कोई केस आए या आया होगा तो आप क्या एडवाइस देते हो?
मेरे पास ऐसे बहुत सारे केसेस आए हैं। इनफैक्ट जो आ, इस तरीके के केसेस जो होते हैं ना, मैक्सिमम मैरिड पीपल के जो होते हैं, उन्होंने मेरे पास आके यही सॉल्यूशन मांगने की हमेशा कोशिश करी है कि मेरा पाँच साल का, दो साल का, दस साल का, पंद्रह साल का बच्चा है और मैं इंडिपेंडेंट नहीं हूँ, मैं डिपेंडेंट हूँ अपने पार्टनर के ऊपर, अपने हस्बैंड के ऊपर, तो उस चीज़ से मैं मैं कैसे डील करूँ? मैं मैं अगर आज छोड़ दूँगी तो मैं बिल्कुल अकेली हो जाऊँगी, मैं कैसे पालूँगी, ये करूँगी, वो करूँगी। देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि अगर वो इंसान उसके साथ रहेगा तो जाहिर सी बात है एक ना एक दिन या तो वो इतनी टॉक्सिसिटी से ख़त्म हो ही जाएगा, फिर वो नहीं बर्दाश्त कर पाएगा। एक समय के बाद जहाँ तक वो लेके आ गया है अपने आप को, एक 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 सर्टेन पॉइंट तक तो अपने आप को खींच के लेके आ गया, ड्रैग कर लिया उसने, लेकिन एक एक सर्टेन पॉइंट के बाद अब वो उससे आगे नहीं कर पाएगा। तो इसमें जो मैं सॉल्यूशन समझता हूँ वो मैं यही समझता हूँ कि एक इंसान को सबसे पहले अपनी इस प्रॉब्लम को ख़त्म करना चाहिए, क्योंकि मेन जो प्रॉब्लम जो है वो यहीं से है। उसका हस्बैंड या वाइफ जो भी है, जो आपने अभी एग्जाम्पल दिया, उसमें आपका हस्बैंड टॉक्सिक है, तो सबसे पहले तो उस उससे सेपरेट होना जो मैं समझता हूँ वो सबसे ज़रूरी चीज़ है। आप वहाँ से अलग होगे तब आप अपने बारे में कुछ सोच पाओगे, तब आप अपने बच्चे के लिए कुछ कर पाओगे। एंड आपके हाथ पैर हैं, आप दिमाग से सही चल रहे हो, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। You can do some jobs, कुछ भी ट्राई कर सकते हो, एटलीस्ट कोशिश तो करोगे। घर में बैठे बैठे सोचने से कि मैं कुछ नहीं कर पा रही हूँ या नहीं कर पा रहा हूँ, से कुछ कहीं कोई इंसान कहीं नहीं पहुँच पाता। कहीं ना कहीं निकल के कुछ ना कुछ सर्च करना पड़ता है। और जब आप इंडिपेंडेंट जब आपके ऊपर आ जाती है ना, वो कहते नहीं है, जब एक इंसान के ऊपर आ जाती है कि अब उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी ही है, तो वो कुछ ना कुछ करता है और वो कहीं ना कहीं पहुँचता ही है। अगर आप घर से निकलोगे नहीं तो कहीं पहुँचोगे भी नहीं, घर से निकलोगे तो कहीं ना कहीं पहुँचोगे। तो सबसे पहले उस रिलेशनशिप को ख़त्म करो जिसकी वजह से आपकी लाइफ में इतनी टॉक्सिसिटी है। उसके बाद आप अपने अपने आप को इंडिपेंडेंट बनाओ।
लवली।
तो अभी एक बात कही थी तुमने कि टॉक्सिसिटी बहुत इंक्रीज़ हुई है और डाइवोर्स रेट्स भी बढ़े हैं, ब्रेकअप्स और ये सब भी बहुत ज़्यादा बहुत कॉमन हो गया है आजकल की यंग जनरेशन में। तो तो क्या लगता है क्या रीज़न है इस चीज़ के कि वाई दिस इज़ हैपनिंग?
लोग ना जो मैंने अब तक एक्सपीरियंस करा है रिलेशनशिप में आते बहुत जल्दी हैं। लोगों को बहुत जल्दबाजी होती है, जैसे किसी को देखा एकदम से पसंद कर लेते हैं, पसंद करते ही चाहते हैं कि मैं इसके इतना करीब आ जाऊं <laughs> मतलब उसी तरीके से they just want to get into relationship. तो जब आप इतनी जल्दी जहाँ ना आपने सामने वाले को जाना, ना उसको समझा, उसका नेचर कैसा है, उसमें क्या अच्छाइयाँ हैं, क्या कमियाँ हैं, सिर्फ आपने शक्ल सूरत या बॉडी को देख के, पर्सनैलिटी को देख के आपने आपने जज कर लिया कि इंसान के साथ आपको रिलेशनशिप में आना है। बट रिलेशनशिप में आने के बाद वो इंसान कुछ और है। अब आप लोग बताते हैं दस दिन की दोस्ती थी, उसके बाद रिलेशनशिप में आ गए, तीन महीने चार महीने चला, जाहिर सी बात है इससे ज़्यादा चलेगा ही नहीं, क्योंकि ना आपको वो इंसान अच्छे से जान पाया, ना आप उसे अच्छे से जान पाए। जब आप दोनों एक दूसरे को अच्छे से जान ही नहीं पाए, आपको पता ही नहीं है सामने वाला कैसे रिएक्ट करता है, क्या उसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, क्या उसमें कमियां हैं, किन चीज़ों में वो अच्छा है, किन चीज़ों में वो अच्छा नहीं है। तो जाहिर सी बात है एक समय के बाद आपको ऐसा लगेगा ना कि इस इंसान से तो मेरी बनी नहीं बनी नहीं सकती। तो वो जल्द जल्दबाजी की वजह से लोग एक एक टाइम ऐसा आता है जब उस रिलेशनशिप से एग्जिट कर लेते हैं।
तो ये जो जल्दबाजी वाला पॉइंट जैसे कहा कि इसका एक रीज़न ये हो सकता है कि कितना इसमें पीयर प्रेशर का कितना रोल होता है कि आजकल मैं देखता हूँ कि कई बार लोग रिलेशनशिप में सिर्फ इसलिए फटाफट आना चाहते हैं बिकॉज मे बी आप पांच लोगों के ग्रुप है, पांच में से अगर दो की गर्लफ्रेंड है या दो के बॉयफ्रेंड है तो आप बाकी सम बाकी जो बच गए वो समहाउ पीयर प्रेशर महसूस करते हैं और उस प्रेशर में रह कर के समहाउ वो फटाफट से आना चाहते हैं। और ये जो टिंडर, बम्बल और और न जाने कितने एप्लीकेशन है आज के डेट में, तो तो ये जो सब एप्लीकेशंस आ गए हैं जहाँ पे जो डेटिंग ऐप्स आ गई हैं, क्या इनका और पीयर प्रेशर का इसका कितना रोल देखते हो आप कि ये जो फटाफट रिश्ते में आने की जो टेंडेंसी है, ये जितनी जल्दी रिश्ता बन रहा है उतनी जल्दी टूट भी रहा है। वो कहते हैं ना कि love at first sight and divorce at first fight. <laughs> तो तो क्या है ये तुम्हारा इसका इसका रोल देखते हो तुम इसमें?
सही बात है। मुझे एक्चुअली में ये चीज़ होती है लाइक पीयर प्रेशर, क्योंकि जब हम एक ग्रुप में हैं और उस ग्रुप में जैसे कि आपने बताया कि छः बंदे हैं, छः में से तीन लोग हैं, तीन लोगों की गर्लफ्रेंड है, या चार लोग हैं, चार लोगों की गर्लफ्रेंड है, दो की नहीं है, तो उन्हें वो फोमो फील होता है, fear of missing out feel होता है कि they are enjoying their life, क्योंकि ऑब्वियसली वो ये सब चीज़ें भी देखते हैं कि दे आर, अब रिलेशनशिप में रहने के बाद कुछ बेनिफिट्स आपको मिलते ही हैं, फिजिकल इंटीमेसी आपकी वो फिजिकल नीड्स फुलफिल होती हैं, इमोशनल नीड्स फुलफिल होती हैं, you get a support of a person, you get a person जिससे आप बात कर सकते हैं। तो वो सब चीज़ें आपके एक अंदर अर्ज क्रिएट करती हैं। जब आप अपने ही साथ के लोगों को देखते हो कि वो इतना सब कुछ कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं अपने रिलेशनशिप को, घूम फिर रहे हैं, डेट कर रहे हैं, टाइम स्पेंड कर रहे हैं, सब चीज़ें कर रहे हैं, तो वो प्रेशर भी एक इंसान को मजबूर करता है कि किसी न किसी के साथ जल्दी से मैं कुछ करूँ, किसी के साथ बात करूँ, बात करते ही कोई को पसंद आ जाता है तो तुरंत उसको रिलेशनशिप के लिए अप्रोच करूँ, आई लव यू वगैरह बोलना शुरू कर देते हैं। जबकि ना उन्हें ऐसा कुछ फील होता है, ना ही उनको ऐसा कुछ होता है कि भाई आ, बहुत ज़्यादा प्यार हो गया किसी से। बस एक रिलेशनशिप में अर्ज आने के लिए और एक इंसान को विश्वास दिलाने के लिए, झूठा विश्वास दिलाने के लिए, मैं तो यही कहता हूँ कि ये झूठा विश्वास दिलाना ही है कि आप इतनी जल्दी किसी को आई लव यू बोल रहे हो, अप्रोच कर रहे हो, जबकि ऐसी कोई नीड नहीं है। शुरुआत हमेशा दोस्ती से ही होनी चाहिए।
यस, जो कहते हैं ना कि एक लाइकेबिलिटी इज़ नॉट ट्रस्ट, कि लाइकेबिलिटी का मतलब ये नहीं कि ट्रस्ट है। आप किसी को लाइक करते हो तो उसको ट्रस्ट मत समझ लो। और आजकल की जनरेशन कई बार ये गलती करती है, इसी वजह से ये जो सोशल मीडिया स्कैम्स होते हैं, जहाँ पे कई बार आप गलत पार्टनर के हाथ लग जाते हैं, वो कई लोग आपके साथ में चीटिंग करके चले जाते हैं, कोई फाइनेंशियल फ्रॉड कर जाता है, कोई कोई क्लिप्स बना लेते हैं, वीडियोस बना लेते हैं। आई थिंक ये भी इसी चीज़ का नतीजा है कि लोग कई बार क्या लाइकेबिलिटी को, वो जो चार्म दिख रहा है सोशल मीडिया पे, उस चार्म को ट्रस्ट समझ लेते हैं कि likeability does not mean trust. किसी भी इंसान पे यू नो ज़ीरो से हंड्रेड पे मत जाओ, अपने ट्रस्ट को हमेशा स्टेप बाय स्टेप ग्रो करने दो, इवॉल्व होने दो, उसको मेच्योर होने दो। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. और आजकल जो वो इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन हो गया है, जिसकी वजह से एक तो मे बी पीयर प्रेशर है या जो भी है कि फटाफट सब कुछ चाहिए, और क्योंकि जल्दी से मिल गया है तो जो चीज़ हमें जल्दी से मिल जाती है कहीं ना कहीं उसकी वैल्यू भी नहीं होती है। आप पहले के ज़माने का अगर प्रोसेस देखेंगे, अगर रिश्ता बनाना है तो किसी का नंबर लेना भी एक प्रोसेस था।
बहुत बड़ा प्रोसेस होता था।
मतलब कि कोई शायद पचास चक्कर स्कूटी के आपको काटने पड़ेंगे तब जा कर के उसके भाई का डर, घर वालों का डर, और न जाने उसकी सहेली के थ्रू या किस चीज़ के थ्रू उसका नंबर आप तक कैसे पहुंचेगा, वही अपने आप में एक बहुत बड़ा प्रोसेस होता था, राइट?
सही बात है, सही बात।
और अब तो क्या है कि एक राइट साइड पे रिश्ता बन जाता है, एक क्लिक ब्लॉक पे ख़त्म हो जाता है। <laughs> ठीक। सो आई थिंक बहुत अच्छे से आपने इसको समराइज़ किया है कि यस, ये जो जल्दबाजी है इससे बाहर आए, एक रिश्ते की एक आयु है, एक एक उम्र है, उसको ग्रो करने दें। ये जो इंजेक्शन से फ्रूट को पकाने वाली जो बात है वो चीज़ ना करें तो ज़्यादा बढ़िया है।
नहीं।